Good morning students, welcome to next lecture. As you know, we have started chapter number two biological classification. इस चैप्टर में हमने कुछ एक टॉपिक्स जो डिस्कस किए थे, that is a what is the need of classification of organism. Two kingdom classification system क्या है जो कार्लस लीनियस ने दिया था, उसने दो किंगडम बताए थे, प्लांटिया एंड एनिमलिया। उसके बाद आर एच विटाकर ने फाइव किंगडम ऑफ क्लासिफिकेशन दिया, उसने फाइव किंगडम्स में ऑर्गेनिज्म को क्लासीफाई किया, Monera, Protista, Fungi, Plantae and Animalia. तो हम जो हैं वो आज फर्स्ट किंगडम के बारे में डिस्कस करेंगे, that is a Monera kingdom. Monera kingdom जो है वो उसका एक ही जो सोल रिप्रेजेंटेटिव मेंबर है वो है बैक्टीरिया। बैक्टीरिया या फिर जो मोनीरा किंगडम है इसके ऑर्गेनिज्म जो हैं सबसे अबंडेंट ऑर्गेनिज्म है इस वर्ल्ड में, सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं ये और हर जगह होते हैं, यूबिक्विटस हैं। जितने भी आपको एक्सट्रीम से एक्सट्रीम हैबिटेट मिलेंगे वहाँ पे भी ये प्रेजेंट होते हैं। हॉट स्प्रिंग से लेके डीप ओशन तक हर जगह ये पाए जाते हैं। They live in the extreme habitat and they live everywhere. Then next है कि बैक्टीरिया या फिर जो मोनीरा किंगडम के ऑर्गेनिज्म हैं वो मैक्सिमम पैरासाइट्स होते हैं। पैरासाइट्स क्या होता है? ऐसा ऑर्गेनिज्म जो होस्ट की बॉडी के ऊपर रहता है और उसी की बॉडी से जो वो खाना चुराता है। जैसे सॉरी जैसे आपने देखा है कि टिक्स होते हैं या फिर लाइसिस होती हैं या फिर बहुत सारी बेलें होती हैं, क्लाइंबर्स होती हैं, जो जिस पौधे के ऊपर रहती हैं उसी से अपना खाना लेती हैं, तो that are the parasite. Similarly इस किंगडम के जो ऑर्गेनिज्म है that are the parasitic, जो दूसरे ऑर्गेनिज्म से अपना खाना लेते हैं। उसके बाद हम इस टॉपिक में डिस्कस करेंगे the characteristics of Monera kingdom, the important characteristic of Monera kingdom. जो मोनीरा किंगडम के ऑर्गेनिज्म है that are the unicellular prokaryotic organism. एक तो वो सिंगल सेल है और उनका सेल कैसा है, प्रोकैरियोटिक। तो इनमें वो सारे के सारे हमें करेक्टरिस्टिक मिलेंगे जो एक प्रोकैरियोटिक सेल में होते हैं। They have a seventy S ribosome, उनका डीएनए नेक्ड होता है। नेक्ड का मीनिंग है कि उनके डीएनए के चारों न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होती है। मोनीरा किंगडम के जो सेल ऑर्गेनिज्म है उनके सेल में mitochondria, lysosome, plastid, Golgi body, endoplasmic reticulum नहीं होते हैं। मोनीरा किंगडम के जो ऑर्गेनिज्म है वो रिप्रोडक्शन एसेक्सुअली करते हैं और एसेक्सुअल में भी बाइनरी फिजन और बडिंग मेथड का यूज़ करते हैं। इनकी सेल वॉल बहुत हार्ड होती है और पेप्टिडोग्लाइकन से बनी होती है। प्लांट की सेल वॉल सेलुलोज से बनी होती है और इनकी सेल वॉल पेप्टिडोग्लाइकन से बनी होती है। फ्लैजला की हेल्प से ये चलते फिरते हैं। Flagella is a locomotory organ of Monera kingdom organism. Environment में इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। They are the decomposer and mineralizer. किसी भी गली सड़ी चीज़ को या ऑर्गेनिक चीज़ को ये डिकम्पोज करके, डिग्रेड करके उससे खाद बना देते हैं। That's why they are known as decomposer. और ये मिनरलाइजर का काम करते हैं। ये जितनी भी रिसाइकलिंग ऑफ न्यूट्रिएंट्स हैं, carbon cycle, phosphorus cycle, sulphur cycle, इन सब साइकिल में ये पार्टिसिपेट करते हैं और रिसाइकलिंग करते हैं न्यूट्रिएंट्स की।
Then next है इनकी न्यूट्रिशन। न्यूट्रिशन में ये ऑटोट्रॉफिक भी हैं, अपना खाना खुद भी बनाते हैं, पैरासिटिक भी हैं, दूसरे होस्ट से भी अपना खाना लेते हैं, हेटेरोट्रॉफिक भी हैं जो दूसरों का बना बनाया खाना भी खाते हैं, और सेप्रोफिटिक भी हैं जो डेड डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर को डिकम्पोज करके उससे अपना खाना लेते हैं, उससे एनर्जी लेते हैं। That's why they are known as a saprophytic. Saprophytic saprophytic वो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो गली सड़ी चीज़ों से अपना खाना निकालते हैं, ऑर्गेनिक चीज़ों को डिकम्पोज करके उनसे अपना खाना लेते हैं। Then next है इस जो मोनीरा किंगडम है इसका जो पहले ही हमने डिस्कस किया कि एक ही मेंबर है इसका, that is a bacteria. तो शेप के बेस पे देखा जाए तो बैक्टीरिया की चार क्लासेस हैं या फिर चार कैटेगरी हैं। सफेरिकल, जैसे डायग्राम में दिखा रखा है, सफेरिकल मतलब गोल, उसको कोकस या प्लूरल कहे तो कोकाई कहा जाता है। रॉड शेप जिसको वेसलस कहा जाता है। कोमा शेप डायग्राम में देख रहे हैं, that is a vibrio या बिब्रियम। और स्पाइरल शेप जिसको स्पाइरलम कहा जाता है, जो स्प्रिंग की तरह होता है। और स्पाइरलम में या तो दोनों सिरों पर फ्लैजला के गुच्छे होते हैं या एक सिरे पर भी फ्लैजला का गुच्छा हो सकता है। लेकिन कुछ एक ऐसे स्पाइरलम भी होते हैं, ऐसे स्पाइरलम बैक्टीरिया भी हैं जिनके दोनों ही सिरों पर फ्लैजला का गुच्छा नहीं होता है। तो वो अलग अलग वेराइटीज़ हैं बैक्टीरिया के शेप, बैक्टीरिया की या फिर उसकी स्पाइरलम टाइप की अलग अलग वैरायटी हैं। नेक्स्ट है जो बैक्टीरिया हैं, अगर उनकी न्यूट्रिशन देखी जाए, जो हमने पहले भी मोनीरा किंगडम के कैरेक्टरिस्टिक में डिस्कस किया कि वो ऑटोट्रॉफिक भी हैं, अपना खाना खुद भी बनाते हैं, और हेटेरोट्रॉफिक भी हैं, अपना खाना दूसरों से भी लेते हैं, अपना खाना खुद ना बना के दूसरों से भी ले सकते हैं या ले लेते हैं। लेकिन ऑटोट्रॉफिक बैक्टीरिया फिर फर्दर दो टाइप के हैं, photosynthetic autotrophic and chemosynthetic autotrophic. Photosynthetic autotrophic वो बैक्टीरिया हैं जो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस से अपना खाना बनाते हैं। कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफिक वो बैक्टीरिया हैं जो अपना खाना तो खुद ही बनाएंगे लेकिन फोटोसिंथेसिस नहीं करेंगे, वो किसी केमिकल रिएक्शन के थ्रू एनर्जी जनरेट करेंगे और उसको एटीपी की फॉर्म में यूज़ करेंगे। जैसा कि आपने सुना होगा कि जब ऑक्सीडेशन प्रोसेस होती है किसी भी चीज़ की, तो कोई भी चीज़ जब ऑक्सीडाइज होगी तो एनर्जी रिलीज़ होगी। तो बैक्टीरिया क्या करते हैं, कुछ एक इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस जैसे हाइड्रोजन सल्फाइड हो गया, नाइट्रेट, नाइट्राइट, अमोनिया, इनकी ऑक्सीडेशन कर देते हैं और ऑक्सीडेशन के बाद जो एनर्जी निकलती है उसको एटीपी की फॉर्म में अपनी बॉडी में स्टोर कर लेते हैं। That's why they are known as a chemo autotrophs. Chemo मतलब केमिकल, ऑटोट्रॉफ्स मतलब खुद बनाने वाले, जो केमिकल एनर्जी से अपनी या केमिकल रिएक्शन से अपनी बॉडी के लिए खुद एनर्जी जनरेट करते हैं by breaking the inorganic substances into simpler substances, और उससे जो एनर्जी रिलीज होगी उसको आप उसके लिए एटीपी की फॉर्म में बॉडी में यूज़ कर लेंगे। नेक्स्ट जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं that is a structure of a bacteria. Bacteria के स्ट्रक्चर में देखें तो इसकी जो सबसे बाहर वाली लेयर है उसको कहा जाता है कैप्सूल।
आप डायग्राम में देख रहे हैं जो सबसे बाहर वाली ब्लू कलर की इन्होंने लाइनिंग बनाई है, that is a capsule. Capsule slimy layer होती है, इसके कैरेक्टरिस्टिक अभी हम पढ़ेंगे। उसके बाद नेक्स्ट आती है सेल वॉल। सेल वॉल के नेक्स्ट है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, जो रेड कलर की शो कर रखी है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन अगर आप देखें डायग्राम में तो एक तरफ से थोड़ा यू शेप में बेंड है, जहाँ से ये बेंड है, जहाँ लिखा हुआ है इनफोल्डिंग ऑफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन, इसको कहा जाता है मीजोसोम। यहाँ पे प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ रेस्पिरेटरी एंजाइम अटैच होते हैं, जहाँ से इस जगह से इन रेस्पिरेटरी एंजाइम से जो बैक्टीरिया वो रेस्पिरेशन करता है। So mesosome is the site of respiration and at mesosome the various respiratory enzymes are attached. जहाँ से ये बेंड है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, यही बेंड को मीजोसोम कहा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट इसके स्ट्रक्चर में है that is a DNA coiled into nucleoid. आप डीएनए देख रहे हैं, इसका डीएनए डबल स्टैंडर्ड होता है, सर्कुलर होता है, लेकिन इसके चारों ओर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होती, इसलिए बैक्टीरिया या मोनीरा किंगडम के जो ऑर्गेनिज्म है उनके डीएनए को नेक्ड डीएनए कहते हैं। डीएनए के चारों ओर कुछ एक प्रोटीन्स होते हैं जो इसको पैक कर रहे होते हैं, लेकिन वो हिस्टोन या नॉन हिस्टोन प्रोटीन्स नहीं होते हैं, वो अलग तरह के प्रोटीन होते हैं। हिस्टोन और नॉन हिस्टोन प्रोटीन यूकैरियोट्स में होते हैं, प्रोकैरियोट्स में डीएनए के चारों ओर वो प्रोटीन नहीं होते, लेकिन कुछ अलग तरह के प्रोटीन होते हैं जो डीएनए को यहाँ पैकिंग कर रहे हैं या डीएनए को यहाँ फोल्ड कर रहे हैं। इसके अलावा इसमें राइबोसोम्स होते हैं that are of seventy S type. Cytoplasm में बहुत सारी इंक्लूजिंग इंक्लूजन बॉडी होती हैं, इंक्लूजन बॉडी होती हैं, इसमें फूड वैक्यूल्स हो गया, प्रोटीन ग्रैन्यूल्स हो गया, ऑक्सीजोम्स हो गए, तो इस तरह के अलग अलग इसमें मटेरियल होता है, वो हम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा इसमें पिलाएँ हैं, आप देख रहे हैं इसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन से क्या निकल रहे हैं, पिलाई निकल रहे हैं। सेल वॉल से भी निकल, सेल वॉल से भी निकल सकते हैं और ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन से भी निकल रहे हैं या फिर ग्रो कर रहे हैं। Pili are the special cytoplasmic outgrowth which help in the reproduction. तो पिलाई का काम क्या है, ये छोटे बाल की तरह स्ट्रक्चर है जो बाद में रिप्रोडक्शन में हेल्प करेंगे। जो पिलाए हैं that are the short in height as compare to the flagella. Flagella को अगर आप देखें तो फ्लैजिला लंबे होते हैं और पिलाए जो हैं वो छोटे होते हैं। पिलाए जो हैं वो पूरी बॉडी पे प्रेजेंट होते हैं और जो फ्लैजिला हैं वो एक ही सिरे से निकलते हैं। That that's why the flagella help in the locomotion. लेकिन पिलाए का लोकोमोशन में कोई डायरेक्ट रोल नहीं है। Pili help in the sexual reproduction या फिर इसकी बैक्टीरिया की सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को कॉन्जुगेशन कहा जाता है। तो पिलाई कॉन्जुगेशन में हेल्प करेंगे और फ्लैजिला जो है वो चलने फिरने में, लोकोमोटरी ऑर्गन है वो चलने फिरने में हेल्प करता है। ये एक ही सिरे पे प्रेजेंट होते हैं। तो यहाँ आप दो फ्लैजिला देख रहे हैं। अब फ्लैजिला जो है जहाँ से वो निकल रहा है प्लाज्मा मेम्ब्रेन से ये ओरिजिनेट हो रहा है, तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन में जो इसका पार्ट है उसको कहा जाता है इसकी बेसल बॉडी। जितना जितना पार्ट इसका बैक्टीरिया की सेल वॉल, प्लाज्मा मेम्ब्रेन और कैप्सूल के अंदर अंदर है, that is known as its basal body. तो फ्लैजिला जो है वो बेसल बॉडी से ओरिजिनेट होते हैं।
और जो इसका बाहर वाला पार्ट है उसको कहा जाता है बाइवरेटाइल पार्ट या फिर जो है वो जिगजैग पार्ट कहा जाता है, जिसकी हेल्प से ये चलते हैं। तो this is the structure of a bacterial cell. तो इसकी डायग्राम पेपर में बहुत बार पूछी जाती है, तो इसकी आपने प्रैक्टिस करनी है डायग्राम की। अब बैक्टीरिया सेल के अगर जो डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स थे उनके करेक्टरिस्टिक देखें तो सबसे बाहर वाली लेयर कैप्सूल थी जो चिपचिपी होती है, स्लाइमी लेयर होती है। ये लेयर जो है वो पॉलीसेक्राइड और कुछ एक नाइट्रोजनस सब्सटेंसेस से बनी होती है और इसका नाम क्या होता है, capsule. This is the slimy outermost layer surrounding the bacterial cell is known as a capsule. और जितने भी बैक्टीरिया हैं जो बीमारी कॉज करते हैं that are known as a virulent bacteria, उनमें कैप्सूल प्रेजेंट होती है। जिनमें कैप्सूल नहीं होती बैक्टीरिया में वो बीमारी कॉज करने वाले नहीं होते हैं, that are non virulent. तो ये विरुलेंट और नॉन विरुलेंट बैक्टीरिया में एक मेजर डिफरेंस है। विरुलेंट बैक्टीरिया में के सेल के चारों ओर कैप्सूल होती है और नॉन विरुलेंट में नहीं होती। क्यों? क्योंकि कैप्सूल से ही जो बैक्टीरिया है उसमें वो बीमारी प्रोड्यूस करने की या बीमारी कॉज करने की पावर आती है, या उसकी कैप्सूल में कुछ ऐसे सब्सटेंसेस होते हैं जिनसे वो किसी भी ऑर्गेनिज्म में बीमारी कॉज कर सकता है। तो जो पैरासिटिक या फिर बीमारी कॉज करने वाले ऑर्गेनिज्म है, विरुलेंट ऑर्गेनिज्म है या विरुलेंट बैक्टीरिया है, उनका नाम है bacillus anthracis, diplococcus pneumonia, mycobacteria tuberculosis etcetera. Next part था बैक्टीरिया की स्ट्रक्चर का, that is a cell wall. इसकी सेल वॉल बहुत स्ट्रॉन्ग और रिजिड और हार्ड होती है। इवन प्लांट की सेल वॉल से भी वो हार्ड होती है। इसकी सेल वॉल पॉलीसेक्राइड, प्रोटीन और लिपिड से बनी होती है। इसमें सेलुलोज नहीं होता, इसमें पॉलीसेक्राइड, प्रोटीन और लिपिड्स होते हैं। और इसके अलावा डी ग्लूटामिक एसिड और डाई अमीनो पिमेलिक एसिड ये भी प्रेजेंट होता है। तो ये स्पेशल नेम आपने याद रखने हैं। नेक्स्ट है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। बैक्टीरिया की जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो सेल वॉल के अंदर होती है, थिन होती है और सिलेक्टिवली परमेबल होती है। मैक्सिमम जो आप केसेस में आपने plant cell, animal cell, prokaryotic, eukaryote में यही आप पढ़ेंगे कि plasma membrane is selectively permeable. Selectively permeable का मीनिंग है कि ये सिलेक्टेड चीज़ों को अंदर और बाहर आने देती है। उसके बाद है इसका साइटोप्लाज्म। साइटोप्लाज्म एक एक्वस और सेमी फ्लूइड ग्राउंड सब्सटेंस है जिसमें बहुत सारे vitamin, salt, enzyme, carbohydrate, ribosomes, lipid, mineral वगैरह प्रेजेंट हैं। साइटोप्लाज्म जो वो ग्रेनुलर होता है क्योंकि इसमें बहुत सारे क्या प्रेजेंट होते हैं, राइबोसोम्स। राइबोसोम्स छोटे छोटे बीड्स की तरह होते हैं और इसमें seventy S type of ribosome होते हैं जिसकी वजह से साइटोप्लाज्म का जो अपीयरेंस वो ग्रेनुलर आती है। न्यूक्लाइड, न्यूक्लाइड मीनिंग इसका डीएनए। यहाँ पे डीएनए के चारों ओर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं है इसलिए उसको न्यूक्लियस नहीं कहा गया। The when the nuclear membrane is absent the genetic material is known as a nucleoid. जो इसका जेनेटिक मटेरियल है वो क्या है, DNA double standard circular which have a special protein which surround it, but that protein are not histone और नॉन हिस्टोन प्रोटीन्स। नेक्स्ट इसमें इसके जो स्ट्रक्चर का पार्ट है वह है प्लाज्मिड। प्लाज्मिड क्या होता है, circular DNA, double standard DNA होता है जो मेन डीएनए के अलावा प्रेजेंट होता है।
आपने देखा डायग्राम में कि सेंटर में एक डबल स्ट्रैंडेड डीएनए का जाला सा प्रेजेंट था, थोड़ा सा डबल स्ट्रैंडेड डीएनए प्रेजेंट था, that is a chromosomal DNA. इसके अलावा बैक्टीरिया के ही सेल के अंदर एक छोटा सा पीस गोल डीएनए का एक्स्ट्रा में और प्रेजेंट होता है जिसको प्लाज्मिड कहा जाता है। फ्लैजला देखा हमने स्ट्रक्चर में, जो फाइन थ्रेड लाइक होते हैं, प्रोटोप्लाज्म से प्रोटोप्लाज्मिक अपेंडेजेस हैं क्योंकि ये प्रोटोप्लाज्म से जुड़े हुए हैं और इनका काम जो है वो बैक्टीरिया को चलने फिरने में हेल्प करना है। पिलाई और फिम्ब्रे, बैक्टीरिया की पूरी बॉडी के ऊपर जो छोटे छोटे बाल जैसी आउटग्रोथ थी उनको पिलाई कहा जाता था और पिलाई पिलिन प्रोटीन से बने होते हैं। ऐसे ही पिलाई की तरह का ही एक स्ट्रक्चर इसकी बाल जैसा बैक्टीरिया की बॉडी के ऊपर और होता है जिसको फिम्ब्रे कहा जाता है। पिलाई और फिम्ब्रे में क्या डिफरेंस है? फिम्ब्रे थोड़े लंबे होते हैं, पिलाई हाइट में छोटे होते हैं। पिलाई की ब्रेड्थ ज़्यादा होती है और फिम्ब्रे की ब्रेड्थ कम होती है, फिम्ब्रे थिन होते हैं। पिलाई सेक्सुअल रिप्रोडक्शन या कॉन्जुगेशन में हेल्प करते हैं और फिम्ब्रे जो है किसी भी सरफेस के साथ अटैचमेंट में हेल्प करते हैं। So these are the main difference between pili and fimbriae. आपने इनको नोट डाउन करना है और इनमें और डिफरेंस फाइंड आउट करनी है। ये भी होमवर्क है आपके लिए कि पिलाई और फिम्ब्रे में डिफरेंस लिखिए। इनमें लेंथ और ब्रेड्थ का डिफरेंस है, इनके स्ट्रक्चर का डिफरेंस है और उनके फंक्शन का डिफरेंस है। उसके बाद न्यूट्रिशन इन बैक्टीरिया। बैक्टीरिया की न्यूट्रिशन के बारे में हमने पहले भी डिस्कस किया। They are the autotrophic क्योंकि वो अपना खाना खुद बनाते हैं with the help of the photosynthesis process, तो उनको फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफिक कहेंगे। और अगर वो कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफिक हैं, केमिकल रिएक्शन से अपना खाना बना रहे हैं, ऑक्सीडेशन प्रोसेस के थ्रू अपना खाना बना रहे हैं, तो वो कीमोसिंथेटिक या कीमो ऑटोट्रॉफिक बैक्टीरिया है। तो ऑटोट्रॉफिक बैक्टीरिया के आगे दो टाइप्स हो गई हैं, photosynthetic autotrophic and chemosynthetic autotrophic. Then heterotrophic bacteria जो अपना खाना दूसरों से लेते हैं या दूसरों का बना बनाया खाना खाते हैं, that is a की हेटेरोट्रॉफिक। हेटेरोट्रॉफिक बैक्टीरिया के फिर आगे तीन टाइप्स हैं, parasitic, saprotrophic, symbiont. Parasitic bacteria, heterotrophic bacteria वो हैं जो होस्ट की बॉडी में रहेंगे और पूरी तरह उसी पे डिपेंडेंट होंगे और उसी से खाना, उसी की बॉडी का खाना चुरा के खाएंगे। सेप्रोट्रॉफिक वो हैं जो इन्वायरमेंट में कहीं गला सड़ा ऑर्गेनिक मैटर प्रेजेंट होगा, उस ऑर्गेनिक मैटर को डिकम्पोज करके या डिग्रेड करके खाद में कन्वर्ट करके उसमें से एटीपी जो या एनर्जी प्रोड्यूस होगी उसको एटीपी की फॉर्म में यूज़ करेंगे। सिम्बायोंट वो बैक्टीरिया हैं जो किसी ऑर्गेनिज्म की बॉडी के साथ, ऑर्गेनिज्म, लिविंग ऑर्गेनिज्म के साथ रहेंगे, लेकिन म्यूचुअल रिलेशन, बेनिफिशियल रिलेशनशिप, दोनों एक दूसरे से कुछ लेंगे और देंगे। बैक्टीरिया अगर उस ऑर्गेनिज्म से खाना लेगा तो इन रिटर्न उस ऑर्गेनिज्म को भी कुछ देगा जिसमें दोनों का फ़ायदा होगा, उनको कहा जाता है सिम्बायोटिक बैक्टीरिया। जितने भी नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया हैं मैक्सिमम are symbiotic, maximum, सारे नहीं, मैक्सिमम बैक्टीरिया are symbiotic. वो पौधों की रूट से ग्रोथ हार्मोन्स और शेल्टर ले लेते हैं, घर ले लेते हैं, पौधों की रूट्स में रहते हैं, उनसे शेल्टर ले लेते हैं, ग्रोथ हार्मोन्स या फिर खाना ले लेते हैं और इन रिटर्न पौधों को नाइट्रोजन प्रोवाइड करवाते हैं। That is known as a symbiotic association या सिम्बायोटिक बैक्टीरिया।
नेक्स्ट है classification ऑफ बैक्टीरिया। बैक्टीरिया को अगेन थ्री क्लासेस में डिवाइड किया। बैक्टीरिया की जो थ्री क्लासेस हैं या फिर you can say that कि जो किंगडम मोनीरा है उसके आगे फिर तीन सब किंगडम हैं। बैक्टीरिया के भी कह सकते हैं आगे तीन क्लासेस, क्योंकि किंगडम मोनीरा का एक ही रिप्रेजेंटेटिव है बैक्टीरिया, या फिर किंगडम मोनीरा के सब किंगडम भी हम कह सकते हैं, वो तीन हैं, archaebacteria, eubacteria and cyanobacteria. अब वन बाय वन हम इनके कैरेक्टरिस्टिक डिस्कस करेंगे। सबसे पहले archaebacteria, these are the most ancient living organism present on the earth. सबसे पुराने जो लिविंग ऑर्गेनिज्म अर्थ पे आज भी हैं वो आर्की बैक्टीरिया हैं, और ये एक्सट्रीम से एक्सट्रीम हैबिटेट में रहते हैं। जो सॉल्टी एरिया में रहते हैं, जहाँ सॉल्ट बहुत सारा होता है, उनको बेसोफिल्स कहते, हेलोफाइल्स कहते हैं। जो हॉट स्प्रिंग्स में, गर्म लावे में रहते हैं, गर्म लावे की नदियों में रहते हैं, उनको थर्मो एसिडोफाइल्स कहा जाता है, क्योंकि आपको पता है कि जो गर्म लावा होता है वो बहुत हॉट होता है, तो हॉटनेस के लिए, हीट के लिए टर्म है थर्मो। और जो मार्शी एरिया, मार्शी एरिया होते हैं जहाँ पे जो है वो, अ, मीथेन गैस प्रोड्यूस होती है, मार्शी एरिया में रह रहे हैं उनको मिथेनोजेंस कहा जाता है। अगर इनका स्ट्रक्चर देखें आर्की बैक्टीरिया का, तो इनकी सेल वॉल दूसरे बैक्टीरिया की सेल वॉल से थोड़ी डिफरेंट होती है और ज़्यादा हार्ड होती है, क्योंकि ये एक्सट्रीम से एक्सट्रीम हैबिटेट में सर्वाइव करना होता है इनको। खाना ये ऑटोट्रॉफिक तरीके से खाते हैं या अपना खाना खुद बनाते हैं। इनका जो टीएनए और आरएनए होता है उसके न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस बहुत यूनिक होते हैं। जो आर्की बैक्टीरिया है उसके बॉडी के अंदर जो टीएनए, टीआरएनए और जो आरआरएनए होता है उसके न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस बहुत, उसके सीक्वेंस बहुत यूनिक होते हैं। So these are the characteristic of archaebacteria. Then eubacteria, eubacteria को ट्रू बैक्टीरिया कहा जाता है। ट्रू बैक्टीरिया इसलिए क्योंकि ये पुराने बैक्टीरिया से थोड़े एडवांस है और आजकल के टाइम में इनका नंबर ज़्यादा है आर्की बैक्टीरिया से, इसलिए इनको ट्रू बैक्टीरिया का या फिर मॉडर्न बैक्टीरिया भी आप कह सकते हैं। जो आजकल के टाइम में हमारे आजकल जो बैक्टीरिया की स्पीसीज होती हैं वो हमारे चारों ओर वो you bacteria में है, मैक्स you bacteria हैं मैक्सिमम। सो इनकी सेल वॉल हार्ड होती है because cell wall is made up of peptidoglycan. एक स्पेशल केमिकल होता है ये जो पेप्टिडोग्लाइकन, जो पेप्टाइड्स प्लस कार्बोहाइड्रेट इन दोनों से मिला के बनता है, इसलिए इसका नाम पेप्टिडोग्लाइकन है। ये जो मूवमेंट करते हैं you bacteria वो फ्लैजेला की हेल्प से चलते फिरते हैं। इनकी बॉडी के ऊपर जो है वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन या कॉन्जुगेशन के लिए स्पेशल स्ट्रक्चर होते हैं, हेयर लाइक ग्रोथ होती है जिनको पिलाई कहते हैं, जो हमने बैक्टीरिया के स्ट्रक्चर में भी डिस्कस किया। इसी की हेल्प से, जो पिलाई की हेल्प से ही जो ऑर्गेनिज्म हैं वो होस्ट की बॉडी से अटैच होते हैं, उससे खाना लेते हैं। जो you bacteria हैं उनको फिर आगे दो सब कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ है, gram positive and gram negative. आपके लिए ये होमवर्क है कि ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के बारे में आपने फाइंड आउट करना है, रिसर्च कर, सर्च करना है और इनके बीच में डिफरेंस लिखने हैं। नेक्स्ट टॉपिक में, नेक्स्ट लेक्चर में हम इसको डिस्कस करेंगे, लेकिन आपने एक बार कोशिश करनी है कि ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में क्या-क्या डिफरेंस है ये फाइंड आउट करने की। नेक्स्ट है जो ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है, इनको जो दो टाइप्स में डिवाइड किया है, वो क्रिस्टियन ग्रैम जो साइंटिस्ट था उसने डिवाइड किया था। उसने बताया था कि you bacteria की ये दो टाइप्स होती हैं और उनका नाम ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव रख दिया। ग्राम वर्ड इसलिए क्योंकि उस जो इनको डिस्कवर करने वाला साइंटिस्ट है वो ग्राम था, क्रिस्टियन ग्राम था। जो तो क्रिस्टियन ग्राम ने इनको कलर किया, डाई चढ़ाई, जिसने तो डाई को रिटेन कर लिया उनको ग्राम पॉजिटिव कह दिया, और जो डाई को रिटेन नहीं कर पाए उनको ग्राम नेगेटिव कह दिया उसने। इसके एग्जाम्पल हैं Rhizobium and Clostridium bacteria, these are two eubacteria. Next category है, ये नेक्स्ट सब किंगडम है मोनीरा किंगडम का, cyanobacteria. These are blue green algae. ये एल्गे नहीं है but their name is blue green algae because ये ब्लू जो एल्गे है उसकी तरह बिहेव करते हैं या एल्गे की बॉडी की तरह इनकी बॉडी होती है, ब्लू ग्रीन एल्गे इसलिए इनका नाम पड़ा। फोटोसिंथेटिक होते हैं ये, ये क्लोरोफिल, कैरोटेनाइड और फाइकोबिलिन, इन तीन फोटोसिंथेटिक पिगमेंट की हेल्प से अपना खाना खुद बनाते हैं फोटोसिंथेसिस प्रोसेस से। मोस्टली ये एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म है, पानी में मिलते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट इनका जो फंक्शन है, दे फिक्स एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन। ये एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फिक्स करके जो है वो पौधों को प्रोवाइड करवाते हैं। इनका एग्जांपल है नॉस्टॉक, एनाबिना, स्पिरुलिना। ये इंपॉर्टेंट बैक्टीरिया है because हमारे चारों ओर जो पौधे हैं उन वो खुद नाइट्रोजन को इन्वायरमेंट से एब्जॉर्ब नहीं कर सकते, तो वो इन बैक्टीरिया की हेल्प से नाइट्रोजन को एब्जॉर्ब करते हैं और इन रिटर्न ये बैक्टीरिया उन पौधों से घर और खाना दो चीज़ें लेते हैं। तो these are symbiotic bacteria which give nitrogen to the plants and in return take shelter and food from the plants. Example आपने याद रखने हैं Nostoc, Anabaena and Spirulina. These are the three example of cyanobacteria. Archaebacteria के बारे में हमने पढ़ा, कुछ एक इसकी जो करेक्टरिस्टिक्स हैं वो आपने यहाँ पैराग्राफ फॉर्म में देखे हैं, आपने पॉइंट्स फॉर्म में पढ़ी, तो आपने उनको जब करेक्टरिस्टिक लिखने हैं तो आपने पॉइंट्स फॉर्म में ही लिखने हैं। एक आर्की बैक्टीरिया में एक्स्ट्रा चीज़ यहाँ क्या दे रखी है कि इनको मिथेनोजेंस भी कहा जाता है। जो आर्की बैक्टीरिया एक टाइप है वो मिथेनोजेंस है। मिथेनोजेंस है वो रूमिनेंट, रूमिनेंट होते हैं जो ग्रास खाते हैं, काउ एंड बफेलो, इनके गट में रहते हैं, इनके इंटेस्टाइन में रहते हैं ये बैक्टीरिया और मीथेन प्रोड्यूस करते हैं। वर्ल्ड में जितनी भी पूरी हमारी अर्थ पे जो बहुत सारी जो मीथेन की प्रोडक्शन होती है, फोर्टी परसेंट जो मीथेन प्रोड्यूस होती है वो काउ और बफेलो की बॉडी से ही प्रोड्यूस होती है, इनके डंग से ही बॉडी प्रोड्यूस होती है। You bacteria के बारे में हमने पढ़ा, इसमें एक एक्स्ट्रा कैरेक्टरिस्टिक यहाँ क्या ऐड हुआ है कि ये मोस्टली जो हैं वो नाइट्रोजन फिक्सेशन में हेल्प करते हैं। ये कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफिक भी होते हैं और फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफिक भी होते हैं। ये अपना खाना फोटोसिंथेसिस से भी बना लेते हैं और ऑक्सीडेशन प्रोसेस से भी अपना खाना बना सकते हैं। That's why they are known as a chemosynthetic autotrophic. इनका स्ट्रक्चर देखें you bacteria का, जो you bacteria हैं वो मोस्टली जो हैं that are the spirillum and rounded shape, गोल होते हैं और स्पिरुलम की फॉर्म में हैं। इनके स्ट्रक्चर में जो हमने ऊपर बैक्टीरिया की शेप पढ़ी स्फेरिकल और स्पिरुलम, उस शेप में ये ज़्यादातर पाए जाते हैं। इनका एग्जाम्पल है नोस्टोक एंड एनाबीना, ये आपने पहले भी कैरेक्टरिस्टिक में पढ़ा। ये फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ भी हैं, ये कीमोसिंथेटिक भी हैं और ये हेटेरोट्रॉफिक भी हैं। You bacteria के स्ट्रक्चर में जो है आप देख रहे हैं ये राउंडेड हैं, यहाँ पे राउंडेड सेल हैं, इनके एक दूसरे से अटैच हैं, लेकिन बीच बीच में इनके जो सेल में एक स्पेशल करेक्टरिस्टिक आ गया है that is a heterocyst. जो ये सेल की चेन बना रहे हैं उसमें कोई एक सेल जो है वो स्पेशल फंक्शन परफॉर्म करने वाला होता है और उसको कहते हैं हेटेरोसिस्ट। हेटेरोसिस्ट का काम क्या होता है? To fix nitrogen. ये जो कॉलोनी है, ये जो पूरा रिबन बना हुआ है you bacteria का, जिसको साइनोबैक्टीरिया भी कहा जाता है, तो इसमें जो कुछ एक स्पेशल सेल हैं that are heterocyst that fix atmospheric nitrogen. इन तो इनके पूरी की पूरी कॉलोनी में सारे सेल एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन फिक्स नहीं करते हैं या नाइट्रोजन को प्लांट्स को प्रोवाइड नहीं करवाते, सिर्फ हेटेरोसिस्ट सेल ही ऐसे होते हैं जो नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं। और ये स्पेशल सेल होते हैं, इनकी सेल वॉल बहुत थिक होती है, they have a thick cell wall. Next है जो मोस्टली बैक्टीरिया हैं that are the beneficial to us but they are also harmful to us. 90% Human में जो डिजीज़ेज़ होती हैं वो बैक्टीरिया से होती हैं और ऐसे बैक्टीरिया जो डिजीज़ेज़ कॉज करते हैं उनको पैथोजन कहा जाता है। बैक्टीरिया की रिप्रोडक्शन के बारे में अगर देखें तो बैक्टीरिया फिजन भी करता है, बाइनरी फिजन करता है, बीच में से जैसे डायग्राम में दिखा रखा है कि बीच में से टूट जाएगा और दो बैक्टीरिया बन जाएंगे। अगर अनफेवरेबल कंडीशन आती है तो ये स्पोर्स भी बनाता है जिनको एसेक्सुअल स्पोर्स कहते हैं, और अगर फेवरेबल सीजन होगी तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी करता है, एक बैक्टीरिया का डीएनए दूसरे बैक्टीरिया में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, कुछ पार्ट, पूरा नहीं, लेन देन होता है आपस में, लेन देन आधा एक ले लेगा एक से, फर्स्ट से सेकंड ले लेगा थोड़ा पीस, और सेकंड जो है वो फर्स्ट वाले को दे देगा अपने डीएनए का थोड़ा सा पीस। इसको कहा जाता है that is a conjugation. ये ट्रू सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं है। आपको पता है कि ट्रू सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में गेमीट्स बनते हैं, मेल एंड फीमेल, वो फ्यूज़ होते हैं, जाइगोट बनता है, फिर नेक्स्ट जनरेशन बर्थ लेती है। लेकिन इसमें क्या हुआ, दो बैक्टीरिया क्लोज आते हैं, एक दूसरे के साथ ब्रिज बनाते हैं, साइटोप्लाज्मिक ब्रिज, और अपने अपने डीएनए का थोड़ा थोड़ा लेन देन कर लेते हैं। तो ये है तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की तरह ही, क्योंकि इसमें दोनों डीएनए का, दोनों बैक्टीरिया का डीएनए मिक्स हो रहा है, लेकिन ये कॉन्जुगेशन है, ट्रू सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं है। एक बैक्टीरिया की कैटेगरी है mycoplasm. These are the smallest living organism on the earth, and mycoplasm का जो लाइव एग्जाम्पल है, लिविंग एग्जाम्पल है, that is a P P L O, pleuropneumonia like organism. आपने इसकी फुल फॉर्म ज़रूर याद करनी है, P P L O. These are the mycoplasm. ये भी बैक्टीरिया ही हैं, लेकिन इनके पास सेल वॉल नहीं होती। ये स्मॉलेस्ट लिविंग सेल हैं जो बिना ऑक्सीजन के अर्थ पे सर्वाइव करते हैं। तो ऐसा मानते हैं कि जब सबसे पहले लाइफ इवॉल्व हुई है तो सबसे पहले प्रोकैरियोटिक सेल ही बने हैं। तो जो सबसे पहला प्रोकैरियोटिक सेल बना वो माइकोप्लाज्म ही बना, क्योंकि जब अर्थ पे लाइफ आ बन रही थी या इवॉल्व हो रही थी तो अर्थ पे ऑक्सीजन नहीं थी, और इसलिए माइकोप्लाज्म सबसे सिंपलेस्ट सेल हैं। माइकोप्लाज्म जो मैक्सिमम हैं वो पैथोजेनिक हैं, वो एनिमल्स और प्लांट्स में डिजीज़ कॉज करने वाले हैं। मैक्सिमम पैथोजन टर्म किसके लिए यूज़ होती है? That are the disease causing organism. तो ये पैथोजेनिक है मैक्सिमम माइकोप्लाज्म। तो हमने आज मोनीरा किंगडम के बारे में पढ़ा। मोनीरा किंगडम के तीन सब किंगडम है, that is archaebacteria, eubacteria and cyanobacteria. तो उसके बाद एक इसका और कैटेगरी है, that is a mycoplasm, जो स्मॉलेस्ट लिविंग ऑर्गेनिज्म है अर्थ पे। मोनीरा किंगडम के कैरेक्टरिस्टिक के बारे में हमने पढ़ा। तो इसके आपने नोट्स बनाने हैं और अगर कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में मुझे बताना है। बैक्टीरिया के सेल की डायग्राम की आपने प्रैक्टिस करनी है, मोस्टली पेपर में ये टू मार्क्स का क्वेश्चन आ जाता है बैक्टीरिया सेल की डायग्राम का। Thank you and have a good day.